Hello everyone and welcome to crazy study I Q. दोस्तों मैं आज के इस वीडियो में प्राचीन भारतीय इतिहास के जो है टॉप दो सौ प्रश्न लेकर आया हूं और ये इसका जो है Part one है, जो कि आने वाले सभी गवर्नमेंट एग्जाम के लिए जो है काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, जैसे railway, A L P, group D, technician, R P F, S S C, C G L, C P O, C H S L, M T S, U P police, सभी state police, U P S C, B P S C, M P S C सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए जो है काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो वीडियो के नीचे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन यानी घंटी के बटन को जरूर दबाएं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को प्रारंभ करते हैं। दोस्तों पहला प्रश्न है, विक्रमशिला विश्वविद्यालय का विकास किसने कराया? जो विक्रमशिला विश्वविद्यालय है उसका विकास जो है किसने कराया? ऑप्शन है धर्मपाल, महेंद्रपाल, गोपाल या फिर कुमार गोपाल। राइट आंसर है दोस्तों option number A, Dharmpal. Vikramshila विश्वविद्यालय की जो स्थापना है वो धर्मपाल ने की, यानी विकास जो है धर्मपाल ने की। विक्रमशिला विश्वविद्यालय बंगाल में था, जो प्राचीन भारत का एक प्रसिद्ध विश्वविद्यालय था और इसका निर्माण यानी पाल वंश राजा जो है धर्मपाल ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर दो है, नालंदा विश्वविद्यालय का विकास किसके काल में हुआ? जो नालंदा विश्वविद्यालय का विकास हुआ वो किसके काल में हुआ? ऑप्शन है चंद्रगुप्त, स्कंदगुप्त, कुमारगुप्त या फिर समुद्रगुप्त। राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, कुमारगुप्त के काल में हुआ। नालंदा विश्वविद्यालय का जो विकास हुआ वो कुमारगुप्त के काल में हुआ और कुमारगुप्त जो थे वो गुप्त वंश गुप्त वंश का राजा और चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के पुत्र थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन है, गौतम बुद्ध की माँ महामाया किस वंश से थी? जो गौतम बुद्ध की माँ महामाया थी वो किस वंश से थी? ऑप्शन है लिच्छवी, कोलिया, सोलंकी या फिर शाक्य। राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, कोलिया वंश की थी। गौतम बुद्ध की माँ महामाया जो थी वो कोलिया वंश की थी और गौतम बुद्ध की माँ महामाया क्षत्रिय वंश के कोलिया वंश की रानी थी और उनका विवाह जो है वो क्षत्रिय शाक्य वंशी राजा सुदोधन से हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर चार है, बौद्ध धर्म का कौन सा अंग मूर्ति पूजा में विश्वास नहीं करता है? बौद्ध धर्म का वो कौन सा अंग है जो मूर्ति पूजा में विश्वास नहीं करता? ऑप्शन है हीनयान, महायान, वज्रयान या फिर इनमें से कोई नहीं। देखिए दोस्तों बौद्ध धर्म के जो चार अंग यानी संप्रदाय हैं, हीनयान, महायान, वज्रयान और एक है नवयान। तो बौद्ध धर्म का वो कौन सा अंग है जो मूर्ति पूजा में विश्वास नहीं करता है? तो राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, हीनयान। और न ही ये विश्वास करता है कि जो गौतम बुद्ध थे वो भगवान थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच है दोस्तों, वल्लभी विश्वविद्यालय का विकास किसने कराया? जो वल्लभी विश्वविद्यालय है उसका विकास किसने कराया? ऑप्शन है भट्टारक, गोपाल, कुमारगुप्त या धर्मपाल। राइट आंसर है दोस्तों option number A, Bhattarak. Vallabhi जो विश्वविद्यालय है उसका विकास जो है भट्टारक ने करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर छः है, राष्ट्रकूट वंश की स्थापना किसने की थी? राष्ट्रकूट वंश की स्थापना किसने की थी? ऑप्शन है दंती दुर्ग, कृष्ण प्रथम, इंद्र द्वितीय या फिर इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए दंती दुर्ग ने की थी। राष्ट्रकूट वंश की स्थापना जो है दंती दुर्ग ने की थी और इसकी स्थापना जो है आठवीं सदी में की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सात है, सेन वंश की स्थापना किसने की थी? जो सेन वंश है उसकी स्थापना जो है किसने की थी? ऑप्शन है बल्लाव बल्लाल सेन, हेमंत सेन, विजय सेन या फिर सूरसेन। राइट आंसर है दोस्तों option number B Hemant Sen ने। सेन वंश की स्थापना जो है वो हेमंत सेन ने की थी और सेन वंश जो है बंगाल का एक राजवंश था और इसकी स्थापना जो है हेमंत सेन ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ है, वल्लभी काल किस काल को कहा जाता है? वल्लभी काल जो है वो किस काल को कहा जाता है? ऑप्शन है गुप्त काल, कुषाण काल, मौर्य काल या फिर इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए गुप्त काल को कहा जाता है। वल्लभी काल जो है वो गुप्त काल को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नौ है, कुषाणों ने किसके सिक्के चलवाए? कुषाणों ने जो है वो किसके सिक्के चलवाए? ऑप्शन है सोने, चांदी, तांबे या उपयुक्त सभी। राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। कुषाणों ने जो है सोने, चांदी और तांबे के सिक्के चलवाए और कुषाणों को तुषारी लोग भी कहा जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर दस है, कृष्ण प्रथम जो राष्ट्रकूट वंश का राजा था उसने निम्नलिखित में से क्या बनवाया? जो कृष्ण प्रथम राष्ट्रकूट वंश का राजा था उसने निम्नलिखित में से क्या बनवाया? ऑप्शन है एलोरा के शिव मंदिर, अजंता की गुफाएं, एलोरा की गुफाएं या फिर इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए एलोरा की एलोरा के शिव मंदिर। जो कृष्ण प्रथम राष्ट्रकूट वंश का राजा था उन्होंने एलोरा के शिव मंदिर का निर्माण करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, भारत में रुई अन्य रुइयों से अधिक सफ़ेद है, यह विचार किसका था? भारत की रुई जो है अन्य रुइयों से अधिक सफ़ेद है, यह विचार जो था वो किसका था? ऑप्शन है अलेक्जेंडर, मेगास्थनीज, हीरोडोटस या फिर इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी मेगास्थनीज। जो भारत की रुई है अन्य रुइयों से अधिक सफ़ेद है, यह विचार जो है मेगास्थनीज का था। और मेगास्थनीज जो था सेल्यूकस द्वारा नियुक्त चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में राजदूत था और उसने जो है मे इंडिका नामक पुस्तक की रचना भी की थी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह है, अंतिम मौर्य सम्राट कौन था? जो अंतिम मौर्य सम्राट था वो कौन था? ऑप्शन है अशोक, बृहद्रथ, संप्रति या फिर इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी बृहद्रथ था। अंतिम मौर्य सम्राट बृहद्रथ था जिसे उसके सेनापति सम्राट पुष्यमित्र शुंग ने मारकर शुंग राज्य की स्थापना जो है की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर तेरह है, किस यज्ञ में वैदिक काल में सूरा का प्रयोग किया जाता था? किस यज्ञ में वैदिक काल में सूरा का प्रयोग किया जाता था? ऑप्शन है सोत्रामणि, राजसूय पुत्रेष्टि या फिर अश्वमेघ। राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए सौत्रामणि। वैदिक काल में सौत्रामणि यज्ञ से जो है सूरा का प्रयोग किया जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह है दोस्तों, अधिधम में कथावत्थु के बारे में किसने लिखा? अधिधम में कथावत्थु के बारे में किसने लिखा? ऑप्शन है अश्वघोष, महाकश्यप, मोगलीपुत्तिस या फिर इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी मोगलीपुत्तिस। मोगलीपुत्तिस जो है बौद्ध धर्म के भिक्षु और विद्वान थे। वे अशोक के आध्यात्मिक गुरु थे और अशोक के पुत्र महेंद्र के आध्यात्मिक गुरु भी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, बौद्ध धर्म में शिक्षाओं के बारे में कौन सा ग्रंथ बताता है? बौद्ध धर्म की शिक्षाओं के बारे में जो है कौन सा ग्रंथ बताता है? ऑप्शन है अधिधम पिटक, विनय पिटक, सूत पिटक या फिर बी और सी, विनय पिटक और सूत पिटक। राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी सूत पिटक। बौद्ध धर्म की शिक्षाओं के बारे में जो है सूत पिटक ग्रंथ बताता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह है दोस्तों, सोमपुरी विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की? जो सोम सोमपुरी विश्वविद्यालय है उसकी स्थापना जो है किसने की? ऑप्शन है रामपाल, गोपाल, धर्मपाल या फिर इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी धर्मपाल ने। सोमपुरी विश्वविद्यालय की जो है स्थापना धर्मपाल ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, रामपाल ने किस विश्वविद्यालय की स्थापना की? रामपाल ने जो है किस विश्वविद्यालय की स्थापना की? ऑप्शन है सोमपुरी, बल्लभी, जगदल या फिर इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी जगदल। जगदल विश्वविद्यालय की स्थापना जो है वो रामपाल ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर अठारह है, कौन सा पिटक नैतिक आचार संहिता के बारे में बताता है? वो कौन सा पिटक है जो नैतिक आचार संहिता के बारे में बताता है? ऑप्शन है अधिधम पिटक, विनय पिटक, सूत पिटक या फिर इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी विनय पिटक। विनय पिटक नैतिक आचार संहिता के बारे में है। इसमें कई कानून है। इसमें संघ, भिक्षुओं और भिक्षुणियों के लिए नियम है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है दोस्तों, प्रतिवर्ष हाथी महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? प्रतिवर्ष जो है हाथी महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? ऑप्शन है जयपुर, श्री गंगानगर, जोधपुर, अजमेर। राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए जयपुर में मनाया जाता है। प्रतिवर्ष हाथी महोत्सव जो है वो जयपुर में मनाया जाता है। इसमें हाथियों को सजा धजा कर जो है महोत्सव में लाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर बीस है, दस राजाओं का युद्ध किस नदी के किनारे हुआ? जो दस राजाओं का युद्ध हुआ वो किस नदी के किनारे हुआ? ऑप्शन है परुष्णी, वितस्तता, गंगा या सिंधु। राइट आंसर है दोस्तों परुष्णी। परुष्णी नदी के किनारे जो है दस राजाओं का युद्ध हुआ था। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आया तो एक लाइक तो बनता है, एक लाइक जरूर करें। और चैनल को पहली बार विजिट किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब के बाद बेल आइकन यानी घंटी के बटन को दबाना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों, thanks for watching, see you next video, धन्यवाद।